हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी पोहा की रेसिपी। करीब पाँच मिनट में पोहा बनकर तैयार हो जाती है और काफ़ी स्वादिष्ट बनती है। पोहा खाने में जितना टेस्टी होता है ये पचने में उतना ही ज़्यादा आसान होता है और ये सबसे ज़्यादा फेमस और मशहूर एमपी के अंदर है, यानी मध्य प्रदेश की फेमस डिश है जो कि ब्रेकफास्ट में सर्व की जाती है। अब ये पोहा बनाना जितना आसान है उतनी ही ट्रिकी इसमें काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। आज कुछ ऐसे टिप एंड ट्रिक्स मैं शेयर करूँगी जिससे पोहा आपकी बहुत जल्दी बनेगी और बहुत ज़्यादा अच्छी भी बनेगी, बिल्कुल मार्केट के जैसा परफेक्टली ओनली फाइव मिनट्स में। एक्चुअली पोहा को अच्छे से वॉश करना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो मैंने पोहा लिया है वो करीब 250 ग्राम तक है और इस पोहे में काफ़ी ज़्यादा गंदगी होती है, डस्ट होते हैं जो दिखते नहीं है विजुअली, लेकिन जब आप पोहे में पानी डालोगे तो इसका पानी का रंग जो है वो बता देता है पोहा कितना ज़्यादा गंदा है। पानी तब तक आपको डालना है जब तक ये क्लियर, क्लियरली वॉश ना हो जाए, यानी पोहा साफ़ ना हो जाए, पानी साफ़ आपको ट्रांसपेरेंटली दिखने ना लग जाए। इस वजह से अलग-अलग पोहों में अलग-अलग पानी लग सकता है। कोई पोहा दो बार में वॉश हो सकता है, कोई पोहा तीन बार में या चार बार में भी वॉश होता है। मैंने जो पोहा लिया है वो बहुत ज़्यादा मोटा वाला नहीं है, मीडियम मोटाई वाला है और ऐसे ही आपको पोहा परचेस करना है स्पेशली ब्रेकफास्ट पोहा बनाने के लिए। बहुत मोटा वो भी अच्छा नहीं होगा, बहुत पतला वो भी अच्छा नहीं होगा। तो चलिए यहाँ पे पानी से पहले इसको वॉश कर लेते हैं। बहुत ही अच्छे से दो पानी से मैंने इसको धो लिया है। पोहे को कभी भी जब पानी इसमें से ड्रेन आप करें तो बहुत निचोड़ निचोड़ के ना करें, इससे पोहा टूट सकता है या फिर पोहा बहुत ज़्यादा सौगी हो सकता है और इकट्ठा हो सकता है, जो कि फिर खाने में आपको अच्छा नहीं लगेगा, ना ही उसका टेक्सचर मार्केट जैसा आने वाला है। जो गंदा पानी था उसको मैंने सेपरेट कर लिया है। पोहे को यहाँ पर धो करके और पानी जितना यहाँ से निखर जाए थाली में से उतना ही मैं निकाल रही हूँ। बहुत एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसको मैं साइड में रख दूँगी। नीचे की जो पानी थोड़ी बहुत मात्रा में बची हुई है पोहों के अंदर सोख होती रहेगी और पोहा काफ़ी अच्छे से फुल हो जाएगा, यानी कि फिलअप हो जाएगा, पानी से फूल जाएगा वो पोहा। तो चलिए अब यहाँ पे लेते हैं एक कढ़ाई। जैसे ही आप ये सारे काम कर ले वैसे ही फटाफट से एक कढ़ाई चढ़ा लीजिए। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखिएगा, बहुत तेज़ नहीं रखना है, बहुत कम नहीं रखना है। यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच जो तेल होता है रेगुलर वो डाल लिया है। इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा राई। अब यहाँ पे आप स्वाद के अनुसार चाहें तो खड़ा धनिया भी डाल सकते हैं, उसको थोड़ा सा कूट लीजिए। आप चाहें तो जीरा का भी तड़का दे सकते हैं। यहाँ पे थोड़े से मैंने प्याज को काट के रख लिया है, एक, एक बड़े साइज़ का प्याज है और साथ ही साथ दो यहाँ पे हरी मिर्च काट के रखी है। करी पत्ता बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे स्वाद अच्छा आता है तो करी पत्ता भी ले ले। और इन तीनों ही चीज़ों को इस तेल में डाल दीजिए और इसको थोड़ा सा कुछ सेकंड्स के लिए भून लीजिए। बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सब्जी नहीं बनानी है, इसको ब्राउन नहीं करना है। एक क्रंचीनेस आना चाहिए, प्याज का स्वाद अच्छा मीठा आना चाहिए, तो इस वजह से थोड़ा सा इसको तब तक भूनेंगे जब तक कि हल्का लाइट कलर इसका कैरमलाइज जैसा ना दिखने लगे। जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाता है वैसे ही इसमें डालेंगे बहुत ही कम मात्रा में हल्दी, जैसे एक चौथाई हल्दी डालिए एक टेबल स्पून का। और यहाँ पे जो दाने थे मूंगफली के वो भी मैंने डाल दिए हैं। दानों को ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि क्रंचीनेस नहीं करनी है। पोहे में स्पेशली जो ट्रेडिशनल पोहा होता है उसमें सॉगीनेस रहता है एक तरह का मूंगफली के दानों में, वो क्रिस्पीनेस नहीं होता है। और मार्केट में जो है पोहा बनाने का तरीका अलग होता है, इसे काफ़ी देर तक स्टीम किया जाता है। नीचे बहुत गहरे तलवे का बर्तन होता है जिसमें पानी डाल देते हैं, ऊपर से एक परात में पोहे इस तरह से मिक्स करके बस फैला देते हैं और स्टीम से वो पकती रहती है। बट घर में इतना ज़्यादा लेंदी प्रोसेस नहीं कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे पोहों को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया था डाल के। दो चम्मच मैंने शक्कर डाला, एक चम्मच नमक डाला है स्वाद के अनुसार। अच्छे से भून कर इसको कुछ सेकंड्स के लिए ढक दिया है और फ्लेम बिल्कुल मीडियम कर दिया है ताकि जो स्टीम से ये वेपोराइजेशन होके पकता है ना वो अच्छे से हो जाए, ताकि हमें मार्केट वाला टेक्सचर मिले। पोहा काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है लेकिन खिला खिला सा है, जैसा कि एज it is आपको दिख रहा है। अब इस स्टेज पे आप गैस को बंद कर दीजिए। पोहे को जब भी कढ़ाई में डालें तो बहुत फटाफट से मिक्स करें, इसलिए कढ़ाई थोड़ी सी बड़ी लें और थोड़ी सी हैवी लें ताकि पोहा नीचे तलवे में ना लगे। अगर पोहा नीचे तलवे में लग जाएगा तो वो एक बहुत ही ज़्यादा करारा जैसा टेक्सचर देगा जो बिल्कुल आपको अच्छा नहीं लगेगा, सॉफ्टनेस नहीं रहेगा। तो देखिए पोहे को अच्छे से मिक्स करने के बाद कुछ सेकंड मैंने ढक लिया है, उसके बाद मैं इसको प्लेट पे सर्व कर रही हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज है क्योंकि पोहा अच्छे से जो है पफ होना चाहिए, पका हुआ होना चाहिए और अच्छे से सॉफ्टनेस होना चाहिए जो इस ट्रिक से ही आता है। यहाँ पे आप डेकोरेशन के लिए सर्व करने से पहले या तो आप बारीक सेव डाल सकते हैं, तीखी वाली सेव डाल सकते हैं, तीखी वाली नुक्ती डाल सकते हैं। यहाँ पे आप चाहें तो अनार के कुछ दाने भी डाल सकते हैं। और इन सबको डालने के बाद आप नींबू ज़रूर डालें, नींबू बहुत इंपॉर्टेंट है। नींबू आप इसमें करीब हाफ यानी एक नींबू का आधा जो होता है पार्ट वो डाल दीजिए और इस तरह से सर्व करिए। Thank you so much.